सो हेलो एवरीवन, बात करते हैं आज Ola Electric के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं गिरावट ही इस स्टॉक्स में देखने को मिल रही है। आज तो यहाँ पे गिरावट ही रही है, बट वन वीक में आप देखेंगे बहुत ही गंदे रिटर्न्स इसने प्रोवाइड कर दिए हैं। टेन परसेंट, इलेवन परसेंट ऑलमोस्ट इसके नेगेटिव रिटर्न्स अभी चल रहे हैं और यहाँ पर वन मंथ में भी नेगेटिव रिटर्न्स हैं। पहले तो आप देखेंगे यहाँ पर जब लिस्टेड लिस्टिंग हुई थी इस स्टॉक की स्टॉक मार्केट में, तो यहाँ पर इसने अच्छे खासे रिटर्न्स दिलाए थे दो चार दिन में, बट उसके बाद इस शेयर में आप देखेंगे जैसे इसने अपना हाई बनाया था 146-48 के अराउंड, फिर अब आप देख रहे हैं तब से अब तक इसने 45% नेगेटिव रिटर्न्स प्रोवाइड कर दिए हैं। कई लोगों में ये आईपीओ से भी होगा, तो अब ये काफ़ी ज़्यादा डाउन आ चुका है। तो अब क्या करें इस स्टॉक में, क्या अब फ्रेश एंट्री का मौका बन रहा है या नहीं, ये भी बताती हूँ मैं, और क्या सपोर्ट रेजिस्टेंस इसका निकल कर आ रहा है ये भी बताती हूँ मैं इस वीडियो में। बाकी यहाँ पे आप देखेंगे वॉल्यूम तो अच्छी खासी क्रिएट हो रही है, but selling pressure, selling orders ज़्यादा लग रहे हैं इसमें। Sixty five percent, sixty six percent almost इसमें सेलिंग प्रेशर लगा हुआ है और बाय ऑर्डर्स कम लग रहे हैं, सेलिंग प्रेशर, सेल ऑर्डर्स ज़्यादा लग रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग सेल ऑर्डर्स ज़्यादा मत लगाइए, जिनके पास भी स्टॉक है आप लोग सेल ऑर्डर्स लगा रहे हैं तो और ज़्यादा डाउन आ रहा है प्राइस। बाकी यहाँ पे देखें तो मैंने आपको प्रीवियसली बताया था seventy nine point eighty rupees के अराउंड गाइज, एटी रुपीज़ के अराउंड कहा था, इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो कि अब ये एटी रुपीज़ के अराउंड ही चल रहा है। ये मैं वीकली टाइम फ्रेम में बता रही हूँ मैं आपको, पहले भी मैंने बताया था नाइन्टी वन रुपीज़ के अराउंड इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट था जो ये इसने ब्रेक कर दिया। अब एटी रुपीज़ के अराउंड कल तक देखते हैं क्या होता है, अगर सपोर्ट लेता है यहाँ से तो तब ज़्यादा अच्छा मूवमेंट इसमें नज़र आ सकता है। फ़िलहाल यहाँ पर मैं अगर फंडामेंटल्स भी बताऊँ इसके तो आप देखेंगे फंडामेंटल्स इसके जो है, सेल्स वैसे इनकी बढ़ तो रही है बट एक्सपेंसेस सेल्स से ज़्यादा हो रहे हैं ईयरली बेसिस में। पर ईयर मतलब इनका जो नेट प्रॉफिट है, प्रॉफिट जो जनरेट ही नहीं हो रहा है कंपनी को, यहाँ पर लॉस मेकिंग कंपनी ये नज़र आ रही है। देखेंगे आप लॉस ही इनको पर ईयर हो रहा है, तो फंडामेंटली ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नज़र नहीं आ रही है। ऊपर से आप देखेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न में यहाँ पर पब्लिक को दिया गया है 48%, लिक्विडिटी मतलब ज़्यादा है। बाकी F I I D I I के पास भी इसकी होल्डिंग है फोर फाइव परसेंट अराउंड, और प्रमोटर्स के पास ओनली 37% ऑलमोस्ट इसके स्टेक है, ओनली 37%, जो कि मतलब बहुत कम है।
और पब्लिक को यहाँ पर 48 परसेंट दिया गया है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा नहीं है एंड बैलेंस शीट भी इनकी ज़्यादा खास नज़र नहीं आ रही है। अगर मैं आपको दिखाऊं बैलेंस शीट, तो बैलेंस शीट में आप देखेंगे जो रिजर्व्स है, रिजर्व्स इस टाइम पे माइनस में है और जो बोरिंग्स है, बोरिंग्स इनकी बढ़ती जा रही है, तो उधारी बढ़ रही है, रिजर्व्स माइनस में है, तो बैलेंस शीट भी अच्छी नहीं है और कंपनी को प्रॉफिट भी नहीं हो रहा है, तो लॉस मेकिंग कंपनी है, रिस्की ये शेयर नज़र आ रहा है। तो fresh entry long term perspective से ही ये सोचकर ही कीजिएगा, बाकी शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से तो यहाँ पर थोड़ा रिस्की शेयर ही है, या मिड टर्म पर्सपेक्टिव से भी थोड़ा रिस्क नज़र आ रहा है, क्योंकि कंपनी को प्रॉफिट जनरेट भी नहीं हो रहा अच्छा खासा, कुछ भी मतलब ये प्रॉफिट जनरेट नहीं हो रहा है, उल्टा लॉस ज़्यादा हो रहा है, तो ऐसे में थोड़ा रिस्की शेयर ये है। इन फ्यूचर यहाँ पे फंडामेंटल्स में इम्प्रूवमेंट होता है लॉन्ग टर्म में, तब ये रिटर्न्स दिला सकता है। फिलहाल एटी रुपीज़ के अराउंड सपोर्ट है, देन इससे भी डाउन आता है तो सेवेंटी फाइव के अराउंड फिर इसका नेक्स्ट सपोर्ट नज़र आ रहा है। देखते हैं क्या होता है। वैसे भी यहाँ पर काफ़ी स्टॉक्स आजकल गिर रहे हैं, बट ओला तो बहुत टाइम से यहाँ पर गिरावट ही दिखा रहा है। देखेंगे आप ये जो गिरावट दिखा रहा है ये स्टॉक, अगस्त से यहाँ पे गिरावट ही देखने को मिल रही है। हाई जो था इसका one hundred fifty five rupees, fifty six rupees के अराउंड था। कई लोगों ने यहाँ पर भी बाय किया होगा। तो एवरेज भी मत कीजिए आप लोग इस शेयर में, अभी वेट कीजिए, या जिनके पास ये शेयर है हंड्रेड रुपीज़ के अराउंड भी जिन्होंने लिया है तो वेट कीजिए गाइज आप लोग अभी इस स्टॉक्स में। आई होप आपको ये वीडियो समझ आई हुई, क्लियर हुआ होगा कि क्या करना चाहिए आगे इस शेयर में। So thanks for watching this video.